आज हम करेंगे चैप्टर सिक्स की Exercise 6.2। उसका फर्स्ट क्वेश्चन है find the square of the following numbers. ये आपको टर्म्स दी हुई हैं, इनका हमें स्क्वायर फाइंड आउट करना है। तो मैं आपको बता चुकी हूँ, एक तो सिंपल आप 32 को 32 से मल्टीप्लाई करो, आपको स्क्वायर उसका मिल जाएगा। बट एक और वे बताया था मैंने आपको कैसे, जैसे ये 30 लिखा हुआ है, 32, इसका आपको स्क्वायर फाइंड आउट करना है। तो वो कैसे करोगे, आप 32 को 30 प्लस 2 लिख सकते हो, देन ये स्क्वायर ये फाइंड आउट करना है। ये आपका बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो इसको या तो आप A plus A into A plus B plus B into A plus B इस तरह लिख के सॉल्व कर सकते हो, या फिर एक और A square plus two A B plus B square, किसी भी वे में सॉल्व कर सकते हो, चाहे ये वाला फार्मूला लगा के चाहे ये वाला फार्मूला लगा के। तो अभी हम ये वाला फार्मूला लगा के यूज़ करेंगे इसको। तो यहाँ ए की प्लेस पे 30 है, टू की बी की प्लेस पे 2 है। क्या करेंगे, पहले 30 के साथ इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई, 30 इंटू थर्टी प्लस टू, थर्टी लिखा पहले और इस पूरी टर्म को 30 के साथ मल्टीप्लाई, देन प्लस डाल के आप 2 के साथ इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई कर देंगे, 2 इंटू थर्टी प्लस टू, तो आपका क्या आ जाएगा, thirty into three three are nine और दो ज़ीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स और साथ में एक ज़ीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स साथ में एक ज़ीरो, टू टू आर फोर। तो इनको प्लस करके आपका आ जाएगा, चारों को प्लस करके 1024, ये आपका इसका स्क्वायर आ गया। ओके, ज़रा हम मल्टीप्लाई भी करके देखते हैं कि क्या इनको सच में मल्टीप्लाई करके यही रिजल्ट आता है। Two two are four, two three are six, three two are six, three three are nine, four six six twelve, यही रिजल्ट आया। ओके, नेक्स्ट 35 का हमें स्क्वायर फाइंड आउट करना है। तो आपको मैं बता चुकी हूँ किसी भी टर्म के यूनिट प्लेस पे अगर 5 हो तो आपको ऐसे भी करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट क्या करना है, ये जो टर्म दी हुई है 5 से यहाँ पे जो भी टर्म दी होगी वो और उसकी नेक्स्ट टर्म को, 3 की नेक्स्ट टर्म क्या होती है 4, उनको मल्टीप्लाई करो, 4 3 या 12 लिख दिया और साथ में बस 25 लगा देना है, ये आपका रिजल्ट आ गया। नेक्स्ट 86, इसका स्क्वायर हमें फाइंड आउट करना है। तो 86 को हम 80 प्लस 6 लिख सकते हैं। अब हमें इसका स्क्वायर फाइंड आउट करना है, तो ये आ जाएगा पहले 80 के साथ इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई, देन 6 के साथ इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई। तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर साथ में दो ज़ीरो, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट साथ में एक ज़ीरो, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट साथ में एक ज़ीरो, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। तो इन चारों को प्लस करके आपका आ जाएगा सिक्स नाइन सेवेंटी थ्री, ये आपका रिजल्ट आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट 93, इसको आप लिख सकते हो 90 प्लस थ्री, देन इसका स्क्वायर, ये आ जाएगा पहले 90 के साथ इस पूरी टर्म को मल्टीप्लाई, देन 3 के साथ पूरी टर्म को मल्टीप्लाई, तो आ गया nine nine are eighty one, दो zero, three nine are twenty seven, एक zero, three nine are twenty seven, एक zero, three three are nine. तो इनको प्लस करके आपका जो रिजल्ट आएगा वो होगा 9468, ये आपका रिजल्ट आ गया। नेक्स्ट 71, इसको हम 70 प्लस 1 लिख सकते हैं ना, 70 into seventy plus one plus one into seventy plus one, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो दो ज़ीरो, सेवेंटी वन ज़ा सेवेंटी, सेवेंटी वन ज़ा seventy plus one one are one. Okay, तो अब इनको प्लस करके आपका आ जाएगा one seven seven fourteen, five zero four one. Next 46 का, तो आप इसको 40 प्लस 6 लिख सकते हो, तो ये आ गया पहले 40 के साथ मल्टीप्लाई, देन 6 के साथ मल्टीप्लाई, फोर फोर आर सिक्सटीन और साथ में दो ज़ीरो, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, एक ज़ीरो है, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, एक ज़ीरो, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो इनको प्लस करके आपका आ जाएगा 6 1 1 कैरी, ये आपका रिजल्ट आ गया। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है write a Pythagoras triplet where one number is 6। हमें पाइथागोरस ट्रिपलेट फाइंड आउट करना है। तो आप जानते हो पाइथागोरस ट्रिपलेट में कितने डिजिट्स होते हैं आपके, 3 नंबर होते हैं। तो उनमें से जो स्मॉल टर्म्स होते हैं, स्मॉल नंबर होते हैं, उन दोनों के स्क्वायर का सम जो होता है वो थर्ड के स्क्वायर के इक्वल होता है, है ना। और आपको ये नंबर कैसे फाइंड आउट करने हैं मैं वो भी बता चुकी हूँ। उसके लिए क्या होता है, ये नंबर होते हैं किसके equal, two M, M square minus one and M square plus one, इसके इक्वल होते हैं। ये दोनों जो हैं वो इसके इक्वल होंगे, यहाँ पे कोई भी नंबर हो सकता है। और जो ये टर्म होगी वो हमेशा बड़ी वाली टर्म होगी हमारी, जो इक्वल टू दोनों को सम करके जो थर्ड नंबर का स्क्वायर बनता है वो इसके इक्वल होगा। तो हमें इनकी हेल्प से नंबर फाइंड आउट करना है। तो उन्होंने क्या किया है कि हमें एक नंबर दिया हुआ है, इन तीनों नंबर्स में से एक दिया हुआ है, जैसे मान लो ये 6 हमें दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके साथ और कौन सा स्क्वायर होगा, कौन सा नंबर होगा जिसको प्लस करके हमारा ये नंबर बनेगा। तो हम क्या करेंगे, ये जो 6 है ये किसके इक्वल होगा, टू एम के इक्वल मान लो आप, तो यहाँ से हमें एम की वैल्यू मिल जाएगी, वो वैल्यू हम यहाँ फिल करेंगे हमें ये नंबर मिल जाएगा, और देन इसमें एम की वैल्यू फिल करेंगे हमें ये भी नंबर मिल जाएगा। करके देखें तो six equal to two m कर लेते हैं, तो यहाँ पे टू जो है वहाँ जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, टू वन आर टू थ्री आर, तो एम की वैल्यू आपकी आ गई थ्री। अब ये वैल्यू इसमें पुट करो एम स्क्वायर माइनस वन में, तो वो आ जाएगा एम की प्लेस पे थ्री, थ्री का स्क्वायर माइनस वन, वो आ जाएगा थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, नाइन माइनस वन वो आ गया एट। दैट मीन यहाँ पे आपका जो दूसरा नंबर है वो क्या होगा, एट होगा। ओके, नेक्स्ट अब इसमें हम एम की वैल्यू फिल करेंगे, एम स्क्वायर प्लस वन, तो वो आ जाएगा थ्री स्क्वायर प्लस वन, तो थ्री का square nine plus one equal to ten. दूसरा नंबर जो होगा वो हमारा टेन होगा। दैट मीन सिक्स एट टेन, ये तीन पाइथागोरियस ट्रिपलेट है जिनमें इन दोनों के स्क्वायर का सम जो होगा वो इसके इक्वल होगा। ज़रा करके देखें कि क्या ये हमारा रिजल्ट सही है। सिक्स का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर इक्वल टू टेन का स्क्वायर, तो सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर और टेन का स्क्वायर होता है हंड्रेड। इन दोनों को प्लस करके आपका क्या आ जाएगा हंड्रेड, तो वो इसके इक्वल आ गया। तो आप इस वे से कोई भी ट्रिपलेट जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो। सेकंड पार्ट में आपको, सेकंड पार्ट में जो एक नंबर है वो आपको फोर्टीन दिया हुआ है, तो वो फोर्टीन नंबर मान लो वही टू एम के इक्वल है कि एक नंबर आपको पता है एक नंबर टू एम होता है, एक ये होता है, एक ये होता है, तो फोर्टीन जो है वो टू एम के इक्वल मान लो। यहाँ से एम की वैल्यू फाइंड आउट कर लो। सेकंड पार्ट, तो टू एम अगर आपका फोर्टीन के इक्वल है तो एम की वैल्यू कितनी होगी, वो आ जाएगी fourteen by two, two one are two seven are, तो एम आपका आ गया सेवन। अब यहाँ से आपको एम की वैल्यू मिल गई, अब आप दो, दो बाकी दूसरे नंबर जो है फाइंड आउट कर सकते हो। एक नंबर होगा एम स्क्वायर माइनस वन के इक्वल, दूसरा होगा एम स्क्वायर प्लस वन के इक्वल। तो देन स्टार्ट, एम है सेवन, तो seven square minus one, seven का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन माइनस वन, तो फोर्टी नाइन माइनस वन आपका आ गया फोर्टी एट। नेक्स्ट हमारा जो नंबर होगा वो होगा सेवन स्क्वायर प्लस वन, तो वो आ जाएगा फोर्टी नाइन प्लस वन, वो आ गया फिफ्टी। तो जो हमारा ट्रिपलेट होगा वो कौन से नंबरों का बनेगा, फोर्टीन, फोर्टी एट एंड फिफ्टी। ऐसे ही आप सिक्सटीन और एटीन का फाइंड आउट कर सकते हो। चलो वो भी स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे टू एम जो है वो हमें दिया हुआ है सिक्सटीन, तो एम की वैल्यू निकाल लो, वो आ जाएगी sixteen by two, two one are two eight सा, तो एम आपका आ गया एट। एक नंबर आपको ऑलरेडी पता है सिक्सटीन है, बाकी दो निकालने हैं, एम की वैल्यू है तो एम स्क्वायर माइनस वन में और एम स्क्वायर प्लस वन में फिल करके आप बाकी दो नंबर निकाल सकते हो। चलो करते हैं, एम की प्लेस पे हमने क्या लिखना है, एट, एट का स्क्वायर माइनस वन, तो एट का स्क्वायर होता है sixty four minus one, sixty four में से वन माइनस किया दैट इज सिक्सटी थ्री, और नेक्स्ट हमारा होगा एट स्क्वायर प्लस वन, तो वो आ जाएगा सिक्सटी फोर प्लस वन, वो आ गया सिक्सटी फाइव। तो हमारा ट्रिपलेट किसका बना, sixteen, sixty three and sixty five. Mean इन दोनों के स्क्वायर का सम जो है वो सिक्सटी फाइव के स्क्वायर के सम के इक्वल होगा। आप ये चेक भी कर सकते हो, इन दोनों का स्क्वायर फाइंड आउट करो, उसको प्लस करो, देखो वो इसके स्क्वायर के इक्वल आता है या नहीं। नेक्स्ट एटीन है, तो वो हमारा आ जाएगा टू एम आ गया हमारा एटीन के इक्वल। यहाँ से एम की वैल्यू फाइंड आउट कर लो, M equal to eighteen by two, two one are two nine are, तो एम की वैल्यू आपकी आ गई नाइन। तो ये वैल्यू फिल कर देंगे एम स्क्वायर माइनस वन में, एम स्क्वायर प्लस वन में, तो एम की प्लेस पे नाइन लिखना है, नाइन स्क्वायर माइनस वन वो आ गया eighty one minus one that is eighty, और यहाँ पे नाइन स्क्वायर प्लस वन तो वो आ जाएगा नाइन का स्क्वायर आपका आ जाएगा eighty one plus one that is eighty two. तो आपका ट्रिपलेट तीन नंबरों का कौन सा बना, nine sorry eighteen, eighty and eighty two, कि इसमें इन दोनों नंबर के स्क्वायर का सम जो है वो एटी टू के स्क्वायर के इक्वल होगा। तो यहाँ पर आपकी ये एक्सरसाइज फिनिश होती है।
आई होप बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Please like and subscribe my channel.